AWAAZ INDIA TV में आपका स्वागत है। इस वक्त हम नागपुर में हैं और हमारे साथ संजय मेश्राम जी हैं। संजय मेश्राम सर एक सफल उद्योजक हैं, समाज सेवी हैं और समाज का गौरव है, युवाओं के लिए इंस्पिरेशन भी है। संजय मेश्राम सर ने 1984 में बिजनेस की शुरुआत की थी जब कोई सोचता नहीं था, और पाँच हज़ार रुपये से शुरुआत की थी और आज 25 करोड़ रुपए का टर्नओवर उनकी कंपनी का है। संजय जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अ, मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि आपने आईआईटी मुंबई से इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है, तो शिक्षा का क्या महत्व रहा है आपके जीवन में, आपके परिवार में, कि इस माध्यम से आप यहाँ तक पहुँचे?
देखिए, आईआईटी में एंट्री लेना मेरे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण अंग था। यहाँ आईआईटी में जाने के बाद अनेक जगहों से आए हुए ब्रिलियंट लड़के और उसके साथ ही ही हॉस्टल का जो एनवायरनमेंट, जो वातावरण आपको मिलता है, उससे आपके पर्सनालिटी में निखार आता है, आपके छुपे हुए जो गुण हैं वो सामने आने लगते हैं और एक नए तरीके के वातावरण में आप सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो आपका बढ़ता चला जाता है। और इसकी वजह से जो मेरी पर्सनालिटी, जब मैं आईआईटी में गया और मैं फर्स्ट सेमेस्टर के बाद आया तो मेरे फिज़िक में जो चेंज आया, मेरे एटीट्यूड में जो चेंज आया, वो सभी लोगों को बहुत साफ तरीके से दिखने लगा और लोगों ने उसको बहुत अप्रिशिएट भी किया।
जैसा कि आईआईटी के बारे में आपने कहा कि आप में कॉन्फिडेंस आया, आप में चेंज आया, बदलाव आया, लेकिन आजकल के जो युवा होते हैं, कई युवाओं से मैं मिलता हूँ, वो कहते हैं कि हम डिस्क्रिमिनेशन फेस करते हैं। आप तो 1984 में आईआईटी पास आउट हुए थे, तो आप क्या इन युवाओं को संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, डिस्क्रिमिनेशन ये जो चीज़ है ये आपके साथ हमेशा रहने वाली है, क्योंकि हमारी जो समाज व्यवस्था है उसमें डिस्क्रिमिनेशन एक अहम अंग है। मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूँगा। हमारे साथ में एक लड़का जो एससी का था और वो चमार कम्युनिटी से आता था और वो एससी लोगों में ज़्यादा न मिलते हुए वो ओपन के लोगों में से ज़्यादा, और उन लोगों को कुछ पता नहीं था, इसलिए उन्होंने एक्सेप्ट भी किया। चार साल तक उनकी अच्छी खासी दोस्ती रही, सब कुछ रहा। और एक दिन ऐसा हुआ कि जो रजिस्ट्रार थे उन्होंने एक लिस्ट लगाई जिसमें उसका नाम एससी की लिस्ट में आया, और जैसे ही उसका नाम लिस्ट में देखा गया, जो ओपन के लोग थे उनके एटीट्यूड में उसके प्रति जो चेंज आया वो बिल्कुल ही अनएक्सेप्टेबल था। चार साल तक आप उस लड़के को जब तक ओपन में आप उसको देख रहे थे तब आपका दृष्टिकोण अलग था और उसका एससी में नाम आते साथ ही उसका दृष्टिकोण अलग हुआ। ये आज भी मुझे अच्छी तरह से याद है। यही नहीं, हमारे रजिस्ट्रार एक सिंधी थे और वो जब भी हम लोगों को कभी हमारी उनसे बात होती थी स्कॉलरशिप के बारे में या किसी के बारे में, वो हमेशा इतना डांट के कहते हैं एज if हम लोग गलिच हैं। तब हमारे दिमाग में उनके प्रति या उनके अगेंस्ट में जाके बात करने की हिम्मत नहीं होती थी, मगर फिर भी हम लोग सब लोग मिलकर उस जो भी डिस्क्रिमिनेशन था उसका हमने अपने अपने अलग अलग तरीके से हमने उसको सहन किया। और डिस्क्रिमिनेशन एक चीज़ है, आप अगर अपना एटीट्यूड पॉजिटिव रखें, अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस रखें, तो मुझे लगता है कि आप ज़रूर सक्सेस पा सकते हैं।
बिल्कुल, अपना एटीट्यूड पॉजिटिव रखें, सेल्फ कॉन्फिडेंस रखें और कोशिश करें कि डिस्क्रिमिनेशन को अपने ऊपर हावी ना होने दें। सर, मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपके परिवार का क्या रोल रहा है, क्योंकि आपका परिवार शुरू से ही सदन था और आपने काफ़ी सहयोग भी किया आपके इस डेवलपमेंट के लिए।
नहीं, मेरा परिवार सदन नहीं था। हाँ, मैं ज़रूर ये चाहूँगा कि हाँ, मेरे पिताजी गवर्नमेंट सर्वेंट थे, मेरी मदर गवर्नमेंट सर्वेंट थी। उन्होंने रिटायरमेंट ले लिया, प्री रिटायरमेंट। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि पहले मेरिट कम मीन्स स्कॉलरशिप हुआ करती थी और एससी लोगों के लिए स्कॉलरशिप हुआ करती थी।
हम्म।
बीच में क्रीमी लेयर का जो बाब लाई गई उसकी वजह से हम काफ़ी लोगों की स्कॉलरशिप उस सिंधी जो लालवानी जी थे, मेरे को अभी भी उनका नाम याद है, और जिस तरह से वो बिहेव करते थे, उन्होंने हम सब लोगों की स्कॉलरशिप बंद कर दी। और उसके बाद हम लोगों ने किस तरह से वो कंप्लीट किया ये हम ही लोगों को मालूम है। इसीलिए मैं ये नहीं कहता कि हमारे घर में सदन थे, बट हम लोग किसी तरह से उस जो एक्सपेंसेस थे उसको हम लोग मीट करते गए और फिर हमने उसमें से पास आउट किया।
अच्छा, लेकिन जब आपने आईआईटी पास आउट किया 1984 में और 1985 में आपके मन में एक कैसी बात आई कि मैंने बिजनेस की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि वो एक ऐसा वक्त था कि ये सोसाइटी के लोग बिजनेस करें ये सोच बनती नहीं थी, क्योंकि मैक्सिमम लोग जो थे कि सर्विसेज में जाना पसंद करते थे, विशेषतः गवर्नमेंट सर्विस सेक्टर में। तो आपने अलग राह कैसे चुनी?
देखिए, ये तो सामाजिक मानसिकता है। आप सिर्फ किसी भी रिजर्व कैटेगरी के आदमी को नहीं, नागपुर पूरे दुनिया में, पूरे हमारे देश में कहीं भी आप जाएंगे और अगर आप किसी माता पिता से पूछेंगे कि आपके लड़के को कौन सा जॉब चाहिए, तो कहेंगे हमें गवर्नमेंट जॉब चाहिए। ये तो कंसेप्ट वो डेवलप हुआ था। मगर हम हम जो तीन लोग थे, जैसे मैं, हम लोग तीन आई I T थे, रमेश, प्रदीप और मैं, तो हम लोगों ने ये सोचा कि उस वक्त जो पेमेंट का स्ट्रक्चर था वो बहुत ही कम था।
हम्म, हम्म,
हमारे सीनियर्स जो जिन्होंने एटीज़ में पास आउट हुए, उनको एल एन टी में नौकरी उन्होंने नौ सौ रुपये, मुझे अभी भी याद है वो फिगर, 920, 2000 रुपये, ढाई हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये।
हम्म।
और जब हम पास आउट हुए तो हमको मैनेजमेंट ट्रेनिंग के टाइम पे पाँच, साढ़े पाँच हज़ार रुपये के ऊपर हमको उस समय मिलता था। तब हमारे दिमाग में आया कि भाई अगर हम साढ़े पाँच हज़ार रुपये में पूरे 24 घंटे अगर हम हमारी कंपनी के लिए काम कर सकते हैं तो क्यों ना हम अपना खुद का बिजनेस करें और एक ही डील में चार पाँच हज़ार रुपये का। तो ये आप बोल सकते हैं कि इसको ये एंटरप्रेन्योर की खुजली होती है, उसके दिमाग में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चलते रहता है। और इसीलिए हम, हम लोगों ने, मतलब ये दो तो बाद में आए मेरे साथ, मगर हमने एक बहुत ही नई आइडिया सोची कि हमने कहा यार अगर बिजनेस करना है तो कहाँ से शुरुआत करें। तो हमारे आईआईटी में जब भी छुट्टियां होती थी तो लोग घर जाते थे और अपना आईआईटी का स्टेटस बताने के लिए वो टी शर्ट्स खरीदते थे। तो आप विश्वास नहीं करेंगे, हमने पाँच हज़ार रुपये की टी शर्ट्स बनाई उस वक्त, उस वक्त।
अच्छा, उस वक्त।
और एक हमारी मोटरसाइकिल थी, वो हमने गिरवी रखी एक सिंधी के पास, उसको ब्याज दिया और उससे जाके हमने बनाया।
हम्म, हम्म।
और एक रात में, मतलब हमने जब वो टी शर्ट्स लेके आए तो एक बंदे की जो गाड़ी थी वो रात में 12 बजे थी, तो 11 बजे हमने सेल शुरू किया। और सब लोग जो घर जा रहे थे, किसी की गाड़ी 3 बजे थी, किसी की 4 बजे, तब सब रात के 11 बजे से लेके दूसरे दिन के 11 बजे तक हम लोग सिर्फ टी शर्ट ही बेच रहे थे।
अच्छा।
और हमने तेरह हज़ार रुपये की टी शर्ट बेची, उसमें पाँच हज़ार रुपये का नफ़ा कमाया।
मुनाफा कमाया।
और कमाने के बाद हम लोग गए और हम लोगों ने बैठ के हम लोगों ने तीनों ने तब ये इस तरह का जुनून हम में था। फिर हम लोग गए, हमने हमारी मोटरसाइकिल छुड़ाई। ये पहला स्टेप था जो हमने बिजनेस का हमने किया।
मार्केटिंग में आपका काफ़ी पैशन रहा है, मार्केटिंग के स्किल्स आपने काफ़ी डेवलप किए थे, वो आपके पूरे जीवन में भी आपको काम में आए?
जी देखिए क्या होता है, हर आदमी का कोई ना कोई एक, एक पहचान होती है। कुछ लोग को हाँ विशेषता होती है, पहचान होती है।
विशेषता होती है।
कुछ लोग इंट्रोवर्ट होते हैं जो खुलकर बात नहीं कर सकते, कुछ लोग होते हैं जो अपने आप को बहुत खुलकर बात करते हैं। तो मुझे ऐसा लगा कि मुझमें किसी को कन्विंस करने की कैपेसिटी अच्छी है, तो वो एक जो गुण है मेरे में, उससे मैंने सोचा कि अगर मुझे कुछ काम करना है तो मैंने मार्केटिंग में जाना चाहिए।
हम्म, हम्म।
और इसका एक एग्जांपल आपको दूंगा। जब मैं, मुझे पहले घर से बहुत प्रेशर था, मैं अकेला ये था, और आप जानते हैं कि महाराष्ट्रियन फैमिलीज़ में लोग बिजनेस के नाम से कांपते हैं, तो मुझ पे बहुत प्रेशर था और मैं आईआईटी मारुति में सिलेक्ट हो गया।
यस।
और इतना प्रेशर था घर से कि मुझे जाके ज्वाइन करना पड़ा। बट ज्वाइन करने के पहले जब इंटरव्यू हुआ तो वहाँ सब टॉप जो आज मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और आज ट्रस्टी हैं मारुति के, तो वो सब लोग वहाँ बैठे हुए थे और उन्होंने मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए सिलेक्शन था।
रिटन टेस्ट के बाद में इंटरव्यूज़ का सिलेक्शन था। इंटरव्यू में मुझे एक प्रश्न पूछा गया कि मिस्टर मेश्राम, अगर हमने आपको मारुति में, इंग्लिश में पूछा गया कि भाई आपको अगर हमने चांस दिया तो आप मारुति में कौन सा डिपार्टमेंट ज्वाइन करना पसंद करोगे?
हम्म हम्म।
तो मैं भी मुंहफट था और दिमाग में कुछ तो था नहीं। मैंने उनको बोल दिया साहब हम, मैं तो आपका मार्केटिंग डिपार्टमेंट ज्वाइन करना चाहता हूँ। तो वो सब हंसने लग गए।
हम्म।
तो बोले मिस्टर मेश्राम आपको लगता है कि मारुति को मार्केटिंग की ज़रूरत है? तब मैंने उनको वो कंसेप्ट समझाया कि साहब आज आपके पास कोई कंपटीशन नहीं है और मार्केटिंग सिर्फ बेचना नहीं है।
हम्म।
मार्केटिंग शुरू होती है कि मार्केट की नीड क्या है, उसे किस चीज़ की ज़रूरत है, कैसा मॉडल बनना चाहिए, कैसा होगा और कंपटीशन को कैसे ये करना चाहिए, सर्विसिंग कैसा, ये सब एस्पेक्ट जब मैंने उनके सामने रखे तो बाद में वो कन्विंस हो गए और मैं उन छः लोगों में से था जो मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए चुना गया पूरे देश में से।
ग्रेट ग्रेट
ये होने के बाद उन्होंने मुझे उठाकर फैक्ट्री में डाल दिया। तो मैंने उनसे प्रोटेस्ट किया कि सर मैंने तो मार्केटिंग जॉब के लिए, बोले नहीं ये ओरिएंटेशन प्रोग्राम है, तीन महीने बाद आपको फिर से ये करेंगे। मगर उस वक्त प्रोडक्शन पर इतना प्रेशर था क्योंकि हर चीज़ बिक जाती थी, लाख लाख रुपए ब्लैक मनी दिया जाता था एक एक गाड़ी के पीछे।
हम्म।
छः महीने बाद मैंने देखा कि ये लोग मुझे यहाँ से नहीं छोड़ेंगे। मैंने अपने बोरिया बिस्तर बांधा और घर आया, बहुत गालियाँ खाई और अपना छोटा सा बिजनेस शुरू किया।
तो फिर जो नया बिजनेस आपने शुरुआत की तो उसके संदर्भ में क्या कंसेप्ट थी और फिर आज वो ग्रो कैसे करा?
जी देखिए, बिजनेस ये आइडियाज़ के ऊपर डिपेंडेंट करता है और आपको बिजनेस क्या है, बिजनेस सिर्फ लोगों की नीड पहचानना है कि भाई मार्केट को किस चीज़ की ज़रूरत है और उस चीज़ को मार्केट तक देना, ये बिजनेस है। तो उस वक्त हमने, जब हम लोग तीन लोग थे तो हमने ये सोचा कि उस वक्त सनराइज इंडस्ट्री तभी हुआ करती थी प्लास्टिक्स, तो हम लोगों ने सोचा कि हम लोग प्लास्टिक की इंडस्ट्री लगा के बैग्स बना के बेचेंगे। उस वक्त मैंने जैसा आपको कहा कि बिजनेस में उस वक्त का जो स्ट्रक्चर था, लाइसेंस राज था, प्लास्टिक्स मिलता नहीं था।
हम्म।
अब हम लोग तो कैसे है, औंधे हम लोग कूद चुके थे उसमें।
हम्म हम्म।
फिर थोड़े दिन बाद ये दो पार्टनर्स के बीच में डिस्प्यूट हुआ और दोनों ने वो पार्टनरशिप छोड़ दी और वो रमेश एंड प्रदीप के नाम से R and P A A R P double E है, उसी को नाम को लेकर मैं आगे बढ़ा। फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि हम इंडस्ट्री डालना चाह रहे थे तो मैं प्रोडक्शन, फाइनेंस और मार्केटिंग तीनों नहीं देख पाऊंगा। फिर मैंने जाकर थोड़ा थॉट प्रोसेस शुरू किया कि लोग बिजनेस कैसा करते हैं या मारवाड़ी या गुजराती बिजनेस कैसा करते हैं, और तब मुझे रियलाइज हुआ कि ये लोग सिर्फ ट्रेडिंग में बिजनेस करते हैं, एक तरफ से चीज़ लेते हैं, दूसरी तरफ को बेचते हैं और बीच का जो मार्जिन रहता है वो, उस हिसाब से मैंने फिर वो काम शुरू किया, ट्रेडिंग में आया।
Right. ट्रेडिंग में आए।
और पहले आप मतलब ये भी मैं ज़रूर आपको बताना चाहूँगा कि जब मैंने मेरी मोटरसाइकिल बर्डी के रोड पर रखी और मैंने सोचा कि मैं जाके घूम रहा हूँ, तो मेरे दिमाग में ये चीज़ आई कि भाई संजय मेश्राम आपने आईआईटी इंजीनियरिंग इसलिए किया है कि आप सेल्समैन की तरह रास्ते पर घूमो दुकान से दुकान।
हम्म।
अगर मैंने कहा ये अगर विचार मेरे मन में गढ़ गढ़ कर गया तो फिर मैं कभी बिजनेस नहीं कर पाऊँ।
राइट।
मैंने उसको बाजू में किया और शॉप टू शॉप गया और पहला ऑर्डर मैंने बॉम्बे वाला से लिया।
अच्छा।
उनके पास किसी टाई वाले की एजेंसी आई हुई थी, एजेंसी ने 5000 बैग दी थी जो उसने मुझे दिया और वो ऑर्डर एग्जीक्यूट करते करते मुझे एक महीना लग गया, क्योंकि हर जगह से ढूंढना ये करना। बट उस वक्त मैंने हमारी यही रखते थे कि हम इसमें वैल्यू एडिशन, क्योंकि बिजनेस क्या है, business is all about value addition, कि भाई आप कपास खरीदते हैं, कितने रुपए किलो खरीदते हैं?
Right.
पाँच हज़ार रुपये क्विंटल, कितने रुपए किलो हो गया? पाँच रुपए किलो या पचास रुपए किलो। आप उसका धागा बनाते हैं, कितने वो सात, मतलब इसको वैल्यू एडिशन कहते हैं। भाई एक का चेंज किया आपने वो साठ सात हज़ार, फिर आप उसको बनाते हैं कपड़ा, कपड़े का दाम हो जाता है दस हज़ार, और जब उसका आप शर्ट बनाते हैं, आप जो शर्ट पहन के हैं उसका वजन कितना होगा? सौ ग्राम। कितने का खरीद होगा? हज़ार का। तो कितने कितने रुपए किलो हो गया बताएं आप?
हम्म।
अगर आप इसको देखेंगे तो वो आपका, इसको कहते हैं वैल्यू एडिशन। तो जिससे जैसे आप प्रोसेस करते हैं चीज़ों को, तो वैल्यू एडिशन हम कैसे कर सकते हैं उस बिजनेस में, वो हमने सीखा। और उसमें यहाँ पर कटिंग एंड सीलिंग की मशीन इनके पास नहीं थी, हैंडल फिक्सिंग नहीं था, बट प्रिंटिंग और ट्यूब मेकिंग मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पर था। उन सबको साथ में लेते हुए मैंने बिजनेस शुरू किया और इतना बिजनेस बढ़ा कि रेमंड को हम सप्लाई करते थे, दिग्जाम को करते थे, रिलायंस को करते थे, और यहाँ की पूरी इंडस्ट्री को 24 घंटे हम उनको बिजी रखते थे अपने काम में।
ग्रेट।
हाँ, तो जब इन्होंने देखा कि ये आदमी के पास कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ कटिंग सीलिंग हैंडल फिक्सिंग करता है और बेचता, और इसके लिए एक और इसमें जो सामाजिक दृष्टिकोण था कि हम लोग ये हैंडल फिक्सिंग का जो पंचिंग और हैंडल्स मिला के हम लोग परिवारों को देते थे। तो परिवार हमारे पास आते थे, वो लेके जाते थे और वापस दूसरे दिन देके जाते थे और फिर लेके, तो करीब 150 परिवार मेरे पास में ये थे जो इस पूरे बिजनेस में डिपेंडेंट थे जी।
प्रोसेस में थे। राइट राइट राइट।
तो इस तरह से मेरा बिजनेस शुरू हुआ।
हाँ।
फिर बिजनेस होने के बाद में जब दूसरे लोगों ने देखा ये तो 25% की मार्जिन कमा रहा है, तो वो भी कूदना शुरू हो गए। तभी मेरे दिमाग में था कि मैं कहीं मैंने इंजीनियरिंग को छोड़ना नहीं चाहिए क्योंकि वो मेरा बेस है।
हम्म हम्म।
फिर हमने इंजीनियरिंग प्रोडक्ट्स मार्केटिंग शुरू की, जिसमें EOT cranes, electric overhead travelling cranes, filtration systems, pressure vessels, बहुत सारी चीज़ों से शुरुआत की और धीरे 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 फिर मैं इंडस्ट्रीज़ के साथ में काम करने लगा। And over a period of time हमने बहुत सारी चीज़ें डेवलप की।
फिर आप मोबिल के साथ कैसे कनेक्ट हुए?
जी देखिए, इसमें भी एक स्टोरी है। भारत पेट्रोलियम, आप जानते हैं कि यहाँ पहले मोबिल, एसो और बर्मा शेल, ये कंपनियाँ हुआ करती थी। 1971 में युद्ध के वक्त इन्होंने गवर्नमेंट को बहुत लूटा। ये डीजल और पेट्रोल उनको उस इतने प्राइस में दिया कि इंदिरा जी ने उसका राष्ट्रीयकरण कर दिया एक सेवेंटी वन के बाद में।
राइट।
तो बैंकों का भी राष्ट्रीयकरण कर दिया ताकि फाइनेंस बचा रहे और तेल का भी कर दिया जो कि बहुत ही स्ट्रैटेजिक फ़ील्ड थी।
राइट।
और ये होने के बाद में 91 में हमारा ये लिबरलाइजेशन का दौर शुरू हुआ, जिसमें हमारे उद्योग को बढ़ावा देने के लिए बाहर की कंपनियाँ यहाँ आने लगी और वहाँ का इक्विपमेंट आने लगा। उस वक्त लुब्रिकेशन करने के लिए इन लोगों के पास में कुछ नहीं था। क्यों? क्योंकि ये लोग जो पेट्रोल डीजल बेचते थे उसमें इनका कोई भी मुनाफा नहीं था। क्यों? क्योंकि वो एपीएम में थे, एडमिनिस्ट्रेड प्राइस मैकेनिज्म, तो उसमें मुनाफा मुनाफा उनका सिर्फ था तो सिर्फ लुब्रिकेंट्स में, बट उसमें उनके पास में कोई भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट नहीं था। इसीलिए ये सब कंपनियाँ वापस अपने पेरेंट कंपनी के पास गई। जैसे जो नेशनलाइजेशन हुआ तो जो एक्सॉन मोबिल थी वो बन गई इंडो इंडियन ऑयल, जो भारत अपना हिंदुस्तान पेट्रोलियम है वो पहले एसो था, Burma Bharat petroleum Burma Shell था। तो ये लोग अपने पेरेंट कंपनीज के पास गए, इन्होंने जॉइंट वेंचर करके वर्ल्ड क्लास लुब्रिकेंट्स बनाने की शुरुआत यहाँ की। और तब भारत शेल नाम की एक कंपनी फॉर्म हुई, जिन्होंने मुझे अप्रोच किया कि आपका इंडस्ट्रियल मार्केटिंग में अच्छा है, आप हमारे प्रोडक्ट मार्केट कीजिए। बट मैंने उनको कहा मैं कैपिटल मार्केटिंग करता हूँ, कैपिटल इक्विपमेंट की, कंज्यूमेबल्स में नहीं हूँ। बट उन्होंने मुझे इंसिस्ट किया कि नहीं आप कर सकते हैं, और उसी तरह से मेरा ये सिलसिला शुरू हुआ। नाइन्टी फोर से लेके 2001 तक मैं भारत शेल के साथ रहा, और तब ये एक्सॉन मोबिल का ये जो दौर है ये शुरू हुआ। एक्सॉन और मोबिल ये दो बड़ी कंपनियाँ थी, तेल कंपनियाँ, पेट्रोकेमिकल कंपनी, जिनका मर्जर हुआ 2000 में, और इन्होंने एक अलग कंपनी यहाँ इंडिया में फॉर्म की। उनको इंडस्ट्रियल मार्केटिंग के लिए आदमी चाहिए था और उन्होंने मेरे पास आए, और फिर मैंने उनके प्रोडक्ट्स देख के मैं एक्सॉन मोबिल के साथ में जुड़ा। तब से हमने उनकी मार्केटिंग शुरू जी।
आपका कंटिन्यू सिलसिला शुरू है उनके साथ में। लेकिन ये करते करते आप में एक सामाजिक जो ज़िम्मेदारी का भी एहसास था, आपने उस दौर को भी देखा है, डिस्क्रिमिनेशन को भी फेस किया है, सारी बातें आपने देखी है, तो फिर समाज सेवा के तरफ जाने का कैसा मन हुआ आपका?
देखिए, समाज सेवा हमारे परिवार में पहले से ही थी। मेरी मम्मी हमेशा सामाजिक कार्यों में भाग लेती रहती थी, लोगों को मदद करते रहती थी। और 1992 में मुझे रियलाइज़ हुआ कि मैं तो समाज कार्य अपने बलबूते पे कर रहा हूँ, मगर इसको हमने अगर एक ऑर्गेनाइज्ड वे में किया तो हम इसको कई गुना बढ़ाकर हम काम कर सकते हैं। इसीलिए मैंने फिर रोटरी ज्वाइन किया। 1992 में रोटरी ज्वाइन किया, 2000 में मैं प्रेसिडेंट बना। प्रेसिडेंट बनते वक्त मैंने यहाँ पर करीब करीब एक करोड़ रुपए के काम किए। राहुल बाल सदन की हमने इमारत बनाई, मैचिंग ग्रांट प्रोजेक्ट के अंतर्गत हमने नागार्जुन मेडिकल ट्रस्ट को हमने इक्विपमेंट दिए, ऐसे बहुत सारे काम किए। और वहाँ उसके बाद में 2001 से लेके 2010 तक मैं हमेशा डिस्ट्रिक्ट में कोई ना कोई पोस्ट करता था और 12-13 में नौ में मैं सिलेक्ट हुआ डिस्ट्रिक्ट गवर्नर करके। और जी आ, मुझे लगता है कि आरएसएस डोमिनेटेड उस रो, रोटरी क्लब में आ, मैं पहला दलित गवर्नर था जो उस वक्त पहुँचा।
हाँ, ये एक बहुत बड़ा आपके लिए सम्मान का क्षण था वो। यस। पहला एक ऐसे व्यक्ति थे। यस।
मुझे बहुत मुझे फाइट करना पड़ा
ये समाज के लिए भी काफ़ी सम्मान की और गौरव की बात है कि आप गवर्नर बने।
बिकॉज़ गवर्नर नासिक से लेके गोंदिया तक का पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होता है और यहाँ जुड़े हुए जितने भी बिजनेस के लोग हैं वो सब रोटरी क्लब के मेंबर्स होते हैं।
हाँ।
और उस वक्त मैंने एक ब्राह्मण को चैलेंज करते हुए 115 और 28 मतों से उसको हरा के बना था। इसीलिए मैं ग्रास रूट पे काम करना पसंद करता हूँ, जहाँ लोगों के साथ में मिलकर जब आप काम करें एक्सेप्टेंस सभी होता है।
आपने एक्सेप्टेंस भी सभी समाज में बढ़ाया।
और यही मेरा जो एटीट्यूड है वो आज भी राजनीति में कायम है।
यस, आप उमरेड क्षेत्र जो है नागपुर से लगा हुआ विधानसभा क्षेत्र है और उमरेड से आपने एक बार चुनाव भी लड़ा था कांग्रेस के टिकट पर और काफ़ी अच्छे वोट्स भी आपने पाए थे। हालाँकि पिछली बार आपको टिकट नहीं मिल पाया, फिर भी आप उमरेड के लिए काफ़ी समर्पित है, आप अपना पूरा समय वहाँ देते हैं।
जी।
क्यों इतना उमरेड से लगा हुआ है आपको?
देखिए, रोटरी गवर्नर बनने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि मैं पाँच करोड़ के प्रोजेक्ट कर सकता हूँ। और मैंने कहा कि अगर मुझे अपना सर्विस लेवल बढ़ाना है, अगर मुझे पचास करोड़ के प्रोजेक्ट करने हैं, पाँच सौ करोड़ के प्रोजेक्ट, तो मुझे राजनीति के अलावा और दूसरा कोई क्षेत्र नहीं है। इसीलिए मैंने उस क्षेत्र को चुना और क्षेत्र में एक्सीडेंटली बोलिए कहीं ना कहीं अपनी डेस्टिनी होती है, आप चले जाते हैं।
हम्म।
मुकुल जी वासनिक साहब रामटेक क्षेत्र में लड़े थे, उन्हें उमरेड विधानसभा में काफ़ी कम मतदान मिला था और उन्होंने कहा कि आप ज़रूर काम कीजिए। और वो आए थे हमारे नागार्जुन इंजीनियरिंग कॉलेज में, जो हमने पहला अपना कॉलेज है जो हमने तैयार किया आठ महीने के अंदर, और वहाँ इनाग्रेशन के लिए हमने उनको बुलाया था। तब उन्होंने कहा कि आप मेरे क्षेत्र में क्यों नहीं काम करते विधानसभा में। तब से मैंने काम करना शुरू किया, ये जबकि मुझे लड़ने का कोई आ, आ, कोई आशा नहीं थी कि मैं लड़ूंगा, बट जो कैंडिडेट कांग्रेस के थे वो बीजेपी में जाने की वजह से वहाँ वैक्यूम क्रिएट हुआ और मुकुल जी ने मुझे वहाँ टिकट दी और मैं वहाँ से लड़ा। बट जैसे कहते हैं कि अनुभव नया नया होता है और सर मुंडाते ही ओले पड़े, ऐसा ऐसा सीन वहाँ क्रिएट हुआ। और उसमें ऐसा हुआ कि मेरे अगेंस्ट में जो है रिबेलियन, वो ओबीसी दल, हिंदू दलित समाज के एक आदमी ने ये किया और ओबीसी समाज पूरा का पूरा उसके साथ में था और उसी की वजह से जो सेक्युलर वोट्स थे अस्सी हज़ार वोट तीनों में बढ़ गए और तब बीएसपी वहाँ चौंतीस पैंतीस हज़ार लेके सेकंड स्टैंड पे पहुँची। क्योंकि इसीलिए मैं समाज का मत नहीं ले पाया। और जो ओबीसी वाले थे वो साहब ये कह रहे थे, साहब आप चलते हैं मगर हत्ती नहीं चलता, इस तरह का राजकारण होता है। और उसमें मुझे जो कमी महसूस हुई कि वो ये थी कि समाज काम मैंने बहुत किया हुआ था, मगर राजनीति में आने के लिए आपको इलेक्शन लड़ना नहीं पड़ता, आपको इलेक्शन लड़ाने पड़ते हैं। इसीलिए फिर मैंने ग्रास रूट लेवल से शुरुआत की 2014 के बाद। सेवा सहकारी, खरीदी बिक्री, बाजार समिति, पंचायत समिति, जिला परिषद और आखिरी जो सबसे महत्वपूर्ण और कठिन जो इलेक्शन होता है वो है ग्राम पंचायत इलेक्शन। वहाँ हमने 125 ग्राम पंचायतों की इलेक्शन लड़ाए मेरे नेतृत्व में और बहुत अच्छा रिजल्ट हमने उसमें दिया। तब जाके मुझे रियलाइज हुआ कि अब मैं उस पॉलिटिकल सर्कल में आया हूँ। अनफॉर्चुनेटली टिकट देते वक्त बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है और उसमें टिकट नहीं दी गई। फिर भी पहली बार हमने उस क्षेत्र में कांग्रेस के आमदार को चुनकर लाया। ये हमारी सबसे बड़ी उपलब्धि है।
जी, आप तो समाज कारण में भी हैं, राजनीति में भी हैं, आप काम करते हैं। आप एक काफ़ी संवेदनशील जो मन होता है उसके भी धनी हैं। कई संस्थाओं को आप डोनेट करते रहते हैं, कई दान पारमिता भी करते रहते हैं। ऐसे ही एक उमरेड में ही, आपके क्षेत्र में ही जो सेक्स वर्कर के बच्चे हैं उनके लिए जो स्कूल चलती है उसको आपने काफ़ी बढ़ावा दिया, उसकी बिल्डिंग बांध के दी। तो ये कैसे क्या आपने पॉसिबल किया?
जी, ये जब मैं रोटरी में था उस वक्त हमारे एक रोटरी के प्रेसिडेंट थे संजय अरोरा, उनकी एक नागपुर की एक मैगजीन निकलती थी जिसमें उन्होंने जो राम इंगोले जी है जो सेक्स वर्कर्स के बच्चों को पालते थे उसकी स्टोरी पब्लिश की थी। तब से लेके मैं उनसे जुड़ा था और मेरे बच्चों के बर्थडे पे, मेरे बर्थडे पे, हमारी सालगिरह पे हम लोग सब लोग वहाँ जाते थे और वहाँ डोनेट करते थे। तब मुझे उनकी एक डिफ़िकल्टी पता चली कि वो हर वक्त जब भी किराए पर कोई मकान लेते थे और जैसे ही वो किराए मकान मालिक को ये पता चलता था कि ये सेक्स वर्कर्स के बच्चे, वो उनको निकाल देता था। और उनके पास एक प्लॉट था, मगर उस प्लॉट पे तीन बार अनेक राजनीतियों ने आके भूमि पूजन किया, मगर उसका कोई असर नहीं हो रहा था। तो फिर मेरे ध्यान में आया कि इनको अगर सही तरीके से इनको अगर आगे बढ़ाना है तो इनका खुद का मकान होना ज़रूरी है। इसलिए फिर हमने एक पलक शो किया, उसमें से हमने पाँच लाख रुपए जो जमा किए उसके माध्यम से हमने उनका वो वहाँ बांध के दिया घर जो नागपुर में है। और उसके बाद इन बच्चों, वही नहीं तो खदान के बच्चों के लिए भी एक स्कूल होना चाहिए, इसलिए उस स्कूल की संकल्पना हुई जहाँ हम, मैं मतलब जो लैंड खरीदने से लेके काफ़ी हद तक हमने राम इंगोले जी को मदद की।
जी, आपने काफ़ी मदद की है, काफ़ी लोगों की हेल्प भी की है और आज जब हम लोग जाते हैं उमरेड में तो गाँव का बच्चा-बच्चा भी आपको जानता है, इतनी आपकी लोकप्रियता वहाँ पे है और उम्मीद भी ऐसी करते हैं कि आपकी इस लोकप्रियता के आधार पर आप अ, शायद फिर से आपको टिकट मिले और आप जीत कर आए। तो क्या लगता है आप उमरेड क्षेत्र के विकास के लिए आपकी क्या संकल्पनाएँ हैं, क्या परियोजनाएँ हैं आपके पास?
देखिए, मैं ग्रामीण क्षेत्र के बारे में बहुत कुछ नहीं जानता था, मगर राजनीति में आने के बाद ग्रास रूट पर ज़मीनी हकीकत क्या है इसका एहसास मुझे हुआ, जिसमें एक चीज़ जातिवादिता है, बहुत बड़ा मुझे उसका असर, जब मैं जातियों के बारे में नहीं जानता था, आज मुझे हर जाति के बारे में पूछ लीजिए, पोट जाति के बारे में पूछ लीजिए, आप मुझे पता पता कीजिए कि कितने लोग कौन से कॉन्स्टिट्यूंसी में हैं, मैं आपको बता पाऊँगा। तो ये जो एक अलग बदलाव था, ये भी मुझे एक सीखने की एक बहुत बड़ी आ, मतलब वर्टिकल कर्व थी मेरे लिए कि भाई मैं, हाँ, लर्निंग कर्व जिसे कहते हैं वो वर्टिकल थी, जिसमें मैं बहुत कुछ सीखा। आ, समाज की ये सच्चाई है कि हमारे सच, हमारे, हमारी जो सामाजिक व्यवस्था है उसमें जाति का बहुत बड़ा महत्व है और उसके आधार पर ही आ, हम लोग अपना आ, जो निर्णय है वो लेते हैं। मगर मुझे लगता है कि यही सबसे बड़ी हमारी हमारा दुर्भाग्य है, क्योंकि हम हमारे जाति को छोड़कर, हमारे धर्म को छोड़कर बाहर एक एक खुले इंसान की तरह खुले मन से हम किसी चीज़ पर हम लोग विचार नहीं कर पाते हैं। और यही चीज़ है जो I think हम लोगों को या भारत देश को बहुत पीछे रख रहा है।
यस, डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का भी आपके विचारों पे आप काफ़ी प्रभाव है, क्या सीखने को मिला है आप उनके विचार से आपको?
देखिए, एक चीज़ है, अन्याय के प्रति लड़ना। अन्याय फिर किसी पर भी हो, आप पर हो, दलितों पर हो, किसी भी पर, अन्याय सहन न करना और उसका प्रतिकार करना, मुझे लगता है ये सबसे बड़ी सीख, ये सबसे बड़ी प्रेरणा हम बाबा साहब से हम लेते हैं। परसों ही एक हमारे पत्रकार थे, उन्होंने मुझसे पूछा कि आपका प्रेरणा स्थान कौन है, तो मैंने कहा बाबा साहब आम्बेडकर। और फिर मैंने ये भी क्लैरिफाई किया कि बाबा साहेब आम्बेडकर मेरे प्रेरणा स्थान इसलिए नहीं है क्योंकि किसी वो दलित वर्ग से आते हैं, इसीलिए है क्योंकि इस भारत देश के हर समाज का अध्ययन करके उन्होंने जो संविधान भारत को दिया वो सबके लिए समान था, सबको उसमें संधि मिलती थी, अवसर मिलेगा, इस तरह का संविधान उन्होंने बनाया। इसीलिए मैं उन उनसे प्रेरणा लेता हूँ।
यस, तो सबके लिए बाबा साहब ने संविधान बनाया और एक जाति विहीन समाज रचना की निर्माण भी उन्होंने सोचा था। उसी दिशा में संजय मेश्राम जी भी काम करते हैं। ग्रा आज जैसा उन्होंने बताया कि अब वास्तविकता से वो अवगत है कि किस तरह से कास्टिज्म देश में होता है, लेकिन उसके बावजूद भी सभी समाज में इनका एक्सेप्टेंस है, सभी लोग उन्हें चाहते हैं, प्यार करते हैं और सभी लोग उनके पास में आते हैं। एक अपने अपने बड़ी बात है कि एक ऐसे व्यक्ति ने सब समाज को एक्सेप्ट, ये प्रेरणा दे, देना कि हम सब समाज में एक्सेप्टेबल है, ये एक बहुत बड़ी बात है। अंतिमतः मैं ये संदेश आपसे लेना चाहूँगा कि ये जो हमारे यंग जनरेशन्स के बच्चे हैं, युवा है या फिर बाकी लोग हैं, उन्हें आपके संदेश देना चाहेंगे। और साथ ही साथ जैसा कि आपने कहा कि ये देश जो है ये इसमें इस तरह के कोई भेदभाव या विषमता नहीं होनी चाहिए। इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, हमारी जो सामाजिक व्यवस्था है उसमें श्रद्धा का बहुत बड़ा स्थान है और उसमें अंधश्रद्धा का बहुत बड़ा स्थान है। श्रद्धा और अंधश्रद्धा में एक बहुत बारीक लकीर होती है। जब आप प्रश्न किए बगैर किसी चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं वो हो जाती है अंधश्रद्धा, और जब आप प्रश्न करके उस चीज़ को समझते हैं वो होती है श्रद्धा। हमारे यहाँ अंधश्रद्धा का बहुत ये है और उसके लिए हमारी सामाजिक व्यवस्था, आज हम हमारे बच्चों को जो पढ़ाते हैं या बताते हैं, हमारा जो बच्चों का दृष्टिकोण है वो वैज्ञानिक नहीं है। अगर हमारे सामने से बिल्ली जाती है तो हम उसको बुरा मानते हैं, मगर ये नहीं सोचते कि वो बिल्ली ने सोचा होगा कि आज इस आदमी ने मेरा रास्ता काटा तो आज मुझे दूध नहीं मिलेगा। प्रश्न करने का tell me why, tell me how, ये जो एक एटीट्यूड है ये हमारे बच्चों में नहीं है। उसकी वजह से कहीं ना कहीं धार्मिकता को उन्होंने अपने सर का कवच बना लिया है और कवच बनाने के बाद में आप उसमें कुछ भी चीज़ें डालें, जैसे किसी घड़े के ऊपर आपने पानी डाले या भरा हुआ लोटा है उसमें आप पानी डालेंगे तो कुछ भी नहीं जाएगा, सब बाहर बह जाएगा, इस प्रकार का। इसीलिए जो कहावत है लर्न, अनलर्न एंड रीलर्न, मतलब आप पहले अपने आप में जो भी मानसिकता या जो भी मान्यता है उसको खाली कीजिए, सामने वाली मान्यता को समझिए और फिर अनलर्न, उनको अनलर्न करके फिर दूसरी चीज़ों को समझिए। मतलब किसी भी चीज़ को एक्सेप्टेंस करने के पहले उसे क्वेश्चन कीजिए और एक्सेप्टेंस कीजिए। ये भाव जब तक समाज में पैदा नहीं होगा तब तक हमारे बच्चों में आत्मविश्वास नहीं आएगा, सेल्फ एस्टीम नहीं आएगा और सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, जो कि एक व्यक्तिमत्व के लिए आगे बढ़ने के लिए बहुत ही बहुत ही ज़रूरी है।
जी, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सेल्फ कॉन्फिडेंस, अपने आप पे विश्वास करना। अपने व्यक्तिमत्व से संजय मेश्राम जी ने यह प्रूफ करके दिखाया है कि एक व्यक्ति अगर जो सोचे वो कर सकता है, चाहे किसी भी तरह की बाधाएं हो, किसी भी तरह की डिस्क्रिमिनेशन हो, उसके बावजूद अपने आप को <clears throat> इस लेवल पे लाना, सबके लिए एक्सेप्टेंस बनना, क्योंकि रोटरी के गवर्नर बनना अपने आप में बड़ी उपलब्धि थी, या फिर एक विधानसभा में जाके वहाँ पे सब लोगों के बीच में काम करके वहाँ पर अपनी एक्सेप्टेबिलिटी क्रिएट करना, ये भी अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि थी। सर, आपने आज एक युवा के लिए इंस्पिरेशन है। मैं ऐसा मानता हूँ कि आपने जो कुछ भी अपने जीवन में हासिल किया है, काफ़ी संघर्ष से, काफ़ी मेहनत से, काफ़ी जिद से, काफ़ी लगन से हासिल किया है और आपका ये जो सफ़र है वो निरंतर ऐसा ही चलता रहे। आप हमेशा अपने सफ़र में आगे बढ़े, आपको सक्सेस मिले, यही मंगल कामना व्यक्त करते हैं। धन्यवाद।
धन्यवाद।